नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज हम आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी लेकर आए हैं। अभी Amway ने 1 जुलाई से होने वाले ज्वाइनिंग प्रोसेस में कुछ चेंजेस किए हैं। ये चेंजेस क्या हैं, ये हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं।
सबसे पहला जो बदलाव है वो होगा Amway के सेग्रीगेशन मॉडल में, जिसमें अभी प्रेफर्ड कस्टमर और ADS है, लेकिन 1 जुलाई के बाद से इसके अंदर बीच में एक लेवल और इंट्रोड्यूस हो जाएगा। यानी कि जब आप 1 जुलाई के बाद ज्वाइनिंग कराने जाएंगे तो आपके सामने कुछ बदले हुए से ऑप्शन आएंगे। 1 जुलाई के बाद जैसे ही आप Amway की वेबसाइट को खोलेंगे तो उसके अंदर आपको प्रेफर्ड कस्टमर या ADS जैसे ऑप्शन नहीं आएंगे, बल्कि वहाँ ऑप्शन आएंगे कि आप प्रेफर्ड कस्टमर के रूप में ज्वाइन करना चाहते हैं या Amway डायरेक्ट रिटेलर, जिसको हम ADR बोलेंगे, के रूप में ज्वाइन करना चाहते हैं। तो सबसे पहले Amway डायरेक्ट सेलर जो आप आज ऐसे ही मुफ्त में बने जा रहे हैं, वो अब आप ऐसे ही नहीं बन पाएंगे। सबसे पहले आपको ADR यानी कि Amway डायरेक्ट रिटेलर बनना पड़ेगा और Amway डायरेक्ट रिटेलर को दो काम करने पड़ेंगे, तब जाके उसको Amway डायरेक्ट सेलर के अंदर प्रमोशन होगा। यानी कि 1 जुलाई से आपको प्रूव करना होगा कि आप वाकई में कुछ करना चाहते हैं। पहले आप ADR बनेंगे, फिर ADR को 90 दिनों के अंदर अंदर कम से कम 3 प्रेफर्ड कस्टमर बनाने होंगे और उन 3 प्रेफर्ड कस्टमर पे कुल मिलाकर 5000 की वैल्यू परचेज करनी होगी। अगर 90 दिनों के अंदर कोई ये दो काम कर लेता है, यानी कि 3 प्रेफर्ड कस्टमर और 5000 की वैल्यू परचेज, तो उनको Amway डायरेक्ट सेलर यानी कि स्पॉन्सरिंग करने का राइट भी मिलेगा। अदरवाइज उससे पहले खाली वो अपने प्रेफर्ड कस्टमर को सामान बेच सकते हैं, प्रेफर्ड कस्टमर को स्पॉन्सर कर सकते हैं, लेकिन किसी को Amway Business के थ्रू अपनी टीम में शामिल नहीं कर सकते। यानी ADS बनने के लिए आपको 90 दिनों के अंदर अंदर 3 प्रेफर्ड कस्टमर और मिनिमम 5000 वैल्यू परचेज करनी होगी। इससे जो भी ज्वाइनिंग आएगी वो कम से कम 5000 की प्रोडक्टिविटी तो लेके ही आएगी। दूसरी बात यह है कि KPMG जो कि दुनिया की जानी मानी कंसल्टेंसी कंपनीज में से एक है, उसके साथ Amway का टाई अप हुआ है। जैसे ही कोई भी व्यक्ति ADR से ADS का पहला क्राइटेरिया पूरा कर लेगा, उसके पास ईमेल के जरिए एक लिंक आएगा, वह Amway के my account section में भी रहेगा।
उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको एक छोटा सा डायरेक्ट सेलिंग पे कोर्स करना होगा और उस डायरेक्ट सेलिंग के कोर्स के बाद छोटा सा एग्ज़ाम और उस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद KPMG और Amway का एक शानदार सर्टिफिकेट आपको मिलेगा, जो कि इस बात का प्रूफ होगा कि आप डायरेक्ट सेलर बनने के लिए क्वालिफाइड हो गए हैं। उसके बाद आप एक नॉर्मल डायरेक्ट सेलर की तरह अपनी टीम को बना सकते हैं और उनको बिजनेस सिखा सकते हैं। आप ये सोच के देखें तो काफ़ी पहले से ये स्पेकुलेशन थी कि आने वाले टाइम में डायरेक्ट सेलिंग में मुफ्त में एंट्री नहीं मिलेगी और देखिए समय आ गया। अक्सर लीडर्स कहते थे कि Amway जैसी अपॉर्चुनिटी अगर लाखों रुपए देने के बाद भी मिले तो भी शायद कम पड़े। चूँकि अभी तक ये फ्री में मिल रही थी तो उसकी वैल्यू बहुत कम लोग कर पा रहे थे। अब Amway भी यही चाहती है जो लोग वाकई में अपनी ज़िंदगी को लेकर सीरियस हैं वही लोग बिजनेस को ज्वाइन करें, बाकी लोग प्रेफर्ड कस्टमर बन के दूसरे बेनिफिट्स जैसे डिस्काउंटेड प्राइस और लॉयल्टी पॉइंट जैसे बेनिफिट्स उठाते रहें। दूसरी चीज़, 1 जुलाई से लेकर 30 जून का जो साल होगा, इस पूरे एक साल के अंदर आपकी प्रोडक्टिविटी 10,000 की होनी आवश्यक है। अगर साल भर के अंदर आपने 10,000 की प्रोडक्टिविटी नहीं की, यानी कि 5,000 तो प्रेफर्ड कस्टमर के ज़रूरी हो गए और दूसरे 5,000 आपको या तो खुद के या प्रेफर्ड कस्टमर के करने होंगे। यानी कि अब आपका कोई भी ऑर्डर जो कि प्रेफर्ड कस्टमर के ऊपर होगा वो आपकी आईडी पे होने वाले के इक्विवेलेंट होगा। ऐसा क्राइटेरिया ना पूरा होने पे अभी तक तो प्रेफर्ड कस्टमर में कन्वर्ट कर दिया जाता था, लेकिन अब से उसको डी प्रमोट करके Amway डायरेक्ट रिटेलर बना दिया जाएगा और उनके स्पॉन्सरिंग राइट्स ख़त्म कर दिए जाएंगे, जबकि उनकी LOS, उनका स्ट्रक्चर और उनके कमीशंस वैसे के वैसे ही रहेंगे। लेकिन अगर अगले एक साल के अंदर भी उन्होंने अपने 10,000 का क्राइटेरिया पूरा नहीं किया तो वो वापस से प्रेफर्ड कस्टमर बना दिए जाएंगे। यानी कि प्रेफर्ड कस्टमर बनने के लिए जो एक साल वाला टाइम था अब वो 2 साल का हो गया है। तो ये एक राहत की बात भी है। पुराने नए सभी लोगों के लिए अपने को एक साल के अंदर 10,000 की परचेजिंग करनी पड़ेगी, जिसमें से 5,000 प्रेफर्ड कस्टमर के अंदर होने ही है। दूसरी ये कि जो ज्वाइनिंग्स होती हैं जो आप फटाफट कर देते हैं वो अब वैसा नहीं होगा। ज्वाइनिंग आपको ADR के रूप में ही करनी होगी। मान लीजिए कि आपने अगले ही दिन 3 प्रेफर्ड कस्टमर बना के 5,000 की परचेज दिखा भी दी और एग्ज़ाम भी पास कर लिया, उसके बावजूद कम से कम 7 दिनों तक आपको इंतज़ार करना ही पड़ेगा। एक साल के अंदर एक सीरियस Amway डिस्ट्रीब्यूटर को 10,000 का बिजनेस करना मस्ट है। इसीलिए जो थोड़े बहुत भी एक्टिव हैं वो अपने आप को मोमेंटम में ले आएँ ताकि आप एक साल में 10,000 के सडन लोड से बच जाएं। ये बदलाव इस बात का संकेत है कि आने वाला टाइम Amway और शानदार प्रोडक्ट्स लेने वाला लेके आने वाला है। बिजनेस सपोर्ट में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगा और नई टेक्नोलॉजीज आएंगी। बिजनेस तो तेज़ी के साथ बढ़ ही रहा है, आपको भी तेज़ी दिखानी है। Wish you all the best. Thank you so much.